नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और लास्ट कुछ वीडियो से मैं आपको डिफरेंट ग्रहों का डिफरेंट राशि में गोचर के बारे में पढ़ा रहा हूँ। उससे पहले मैंने आपको सूर्य, चंद्रमा और मंगल तीन ग्रहों के बारे में आपको बताया है कि जब वो अपनी राशि चेंज करते हैं तो विभिन्न राशि वाले जातकों पर वो क्या प्रभाव डालते हैं या हर राशि वाले जातक को क्या फल मिलता है, वो चीज मैंने आपको बताई। आज बुध के बारे में हम लोग जिक्र करेंगे कि बुध अगर अपनी राशि चेंज करता है, कि बुध हम जानते हैं 27 से 30 दिन में 30 दिन में एक राशि चेंज कर लेता है, तो अगर बुध अपनी राशि को चेंज करता है तो भी बड़े अच्छे काम बनते हैं, क्योंकि उससे भी आपकी जो प्रेडिक्शन है वो काफी कम नजदीकी हो जाती है। क्योंकि बृहस्पति और शनि है, ये तो एक राशि को एक साल में या ढाई साल में चेंज करते हैं, तो ऐसे केस में थोड़ा प्रेडिक्शन करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन छोटे ग्रह जो आंतरिक ग्रह हैं या जो ग्रह बहुत फास्ट चलने वाले हैं, फास्ट मूविंग प्लैनेट्स हैं, उनमें थोड़ा आसान होता है। तो फिर भी बुध से हम लोग करते हैं कि बुध अगर आपके उस राशि में गोचर करे जो राशि आपकी जन्मकालीन राशि से पहले भाव में है, मतलब जिस भाव में आपकी जन्मकालीन राशि है उसी भाव में बुध अगर गोचर में आ जाए तो क्या होगा? तो वो गोचर जो होता है वो अच्छा नहीं होता, स्वास्थ्य के लिए समस्या होती है, आपका नाम नहीं हो पाता, नेम फेम नहीं हो पाती, आप जो काम स्टार्ट करते हैं उस काम में आपको सक्सेस नहीं मिल पाती और माइनर हेल्थ इश्यूज आपको हो जाते हैं, धन हानि आपकी होती है। तो ये ध्यान रखना चाहिए कि बुध का गोचर कौन सी राशि में है, क्या उस राशि में तो नहीं जो आपकी जन्मकालीन राशि है। अगर बुध का गोचर उस राशि में है जो जन्मकालीन राशि से दूसरे नंबर पर है तो धन का लाभ होता है, वो गोचर अच्छा कहलाता है और उस गोचर में परिवार से सुख प्राप्त होता है, क्योंकि दूसरे भाव से हम लोग परिवार देखते हैं। भोजन का सुख प्राप्त होता है, भोजन देखते हैं, जीवा का स्वाद हम लोग उस भाव से देखते हैं, आपकी वाणी बहुत अच्छी होती है। तो जो भी चीज धन आपका जमा होता है, तो जो भी चीज आप सेकंड भाव से देखते हैं उस भाव संबंधी चीजें आपकी बढ़नी शुरू जाती है, आप अपने बच्चों को अच्छे संस्कार दे सकते हैं। तीसरे भाव, तीसरा गोचर यानी बुध उस राशि में जाए जो आपकी जन्मकालीन राशि से तीसरे भाव में है तो वो अच्छा नहीं होता। शत्रुओं से भय होता है, पराक्रम की हानि होती है, आपको डिस्करेजमेंट मिलता है, कहीं आपकी टीम में सिलेक्शन हो रहा हो तो आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता, आपको अपने भाई बहनों से सपोर्ट नहीं मिल पाता ठीक से, खेलकूद में आपकी रुचि कम हो जाती है या खेलकूद में आपको निश्चित रूप से जो भी सफलता है वो प्राप्त नहीं होती। इस तरह की चीजें होनी शुरू हो जाती हैं जो तीसरे भाव संबंधित चीजें।
बुध अगर उस राशि में गोचर करे जो जन्मकालीन राशि से चौथे भाव में है तो ये गोचर अच्छा होता है। चौथे भाव से संबंधित हम क्या क्या देखते हैं? चौथे भाव से हम देखते हैं मानसिक शांति मिलती है, माँ का स्वास्थ्य बहुत अच्छा होता है, प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं हम, व्हीकल खरीद सकते हैं ऐसे टाइम पे। अगर प्रॉपर्टी खरीदेंगे तो हमें प्रॉपर्टी बहुत फलेगी, जिसे कहना चाहिए, उसका लाभ मिलेगा प्रॉपर्टी का बुध की दशा में। क्यों? क्योंकि बुध जो है जब गोचर करेगा चौथा आपकी जन्मकालीन राशि से, उस वक्त अगर हम प्रॉपर्टी खरीदते हैं, व्हीकल खरीदते हैं तो उसका बहुत लाभ मिलेगा। बुध जब उस राशि में गोचर करे जो आपकी जन्मकालीन राशि से पांचवी राशि है, तो पांचवें संबंधी फल अच्छे नहीं मिलते। पांचवें से हम क्या देखते हैं? संतान समस्या हो सकती है, आपकी विवेक में कमी आ सकती है, बुद्धि में कमी आ सकती है। और क्या देखते हैं पांचवें भाव से? पांचवें भाव से हम लोग शेयर लॉटरी का बिजनेस देखते हैं। ऐसे में बिल्कुल पैसा नहीं लगाना चाहिए शेयर लॉटरी में। पांचवें भाव से हम बड़ा बिजनेस देखते हैं। कोई बहुत बड़ा बिजनेस स्टार्ट करने जा रहे हों तो उस दौरान बचें जब बुध आपकी जन्मकालीन राशि से पांचवें भाव में गोचर कर रहा हो, तो वो भी देख लेना बड़ा आवश्यक होता है। बुध का छठा गोचर, यानी बुध आपकी जन्मकालीन राशि से छठे भाव में गोचर करे तो वो गोचर बहुत अच्छा होता है। शत्रुओं पे विजय प्राप्त होती है, रोग खत्म होते हैं, ऋण अगर आपने ले रखा है तो ऋण चुकाने की क्षमता आपके अंदर आती है, आपका ऋण खत्म हो जाता है। और अगर आपने किसी नौकरी के लिए इंटरव्यू दिया है या किसी एग्जाम पास करने के लिए कोई कंपटीशन दिया है तो उसमें निश्चित रूप से सफलता आपको मिलती है, ऐसा देखा गया। और अगर बुध का गोचर सातवां हो, सातवां मीन्स आपकी जन्म राशि जहां पर है उससे सातवां बुध का गोचर हो, तो उस केस में वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम पैदा होती है, पति पत्नी में झगड़े पैदा होते हैं। अगर आप डाइवोर्स लेना चाह रहे हैं तो डाइवोर्स हो जाता है। अगर कहीं आप विदेश यात्रा पे जाना चाह रहे हैं किसी ऑफिशियल मकसद से तो वो यात्रा आपकी सफल नहीं हो पाती, उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, विरोध होते हैं, झगड़े होते हैं, इस तरह की समस्याएं होती हैं। और यही बुध अगर आपकी जन्म राशि से आठवां गोचर कर रहा हो, जहां जन्म राशि आपकी है उससे आठवें भाव में बुध गोचर करे तो पुत्र से खुशी मिलती है, धन का लाभ मिलता है, कलह समाप्त होती है, पीड़ा समाप्त होती है। अगर कोई बड़ी बीमारी है तो उसके अंदर भी कमी आती है। कोई इन्वेंशन कर रहे हैं आप, कोई आविष्कार कर रहे हैं आप, कोई रिसर्च कर रहे हैं तो रिसर्च पूरी होती है आपकी, क्योंकि आठवें भाव से यही चीजें देखी जाती हैं। अगर आप कोई ऑकल्ट साइंस पढ़ रहे हैं तो आपको बहुत अच्छा ज्ञान मिलता है उसका। ये टाइम बहुत अच्छा है आपको ऑकल्ट साइंस पढ़ने के लिए, स्टार्ट करने के लिए। और अगर नवा गोचर हो तो भी प्रॉब्लम है। नवे गोचर में विघ्न मिलता है, भाग्य में हानि होती है। कोई भी ऐसा काम जिसमें भाग्य की आवश्यकता हो, वो उस काम ऐसा स्टार्ट नहीं करना चाहिए। धर्म की हानि होती है, तीर्थ यात्रा में मन नहीं लगता, पूजा में मन नहीं लगता, पिता से समस्या हो सकती है, इस प्रकार के प्रॉब्लम्स हो सकती है। बुध का गोचर यदि दसवां हो, दसवां गोचर यानी जन्म राशि जहां आपकी है उस राशि से दसवें भाव में बुध अगर गोचर करे तो ये बहुत अच्छा होता है। तो दसवें भाव संबंधी जो रिजल्ट हैं, परिणाम हैं, वो हमें अच्छे मिलते हैं। यानी नौकरी मिल सकती है, नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है, जो काम स्टार्ट करेंगे उस काम में सफलता मिलेगी। जो भी दसवें भाव से संबंधित रिजल्ट हैं, हर प्रकार के सुख आपको मिलेंगे, उससे संबंधित जितनी भी चीजें हैं आपको प्राप्त होंगी। आप भावों का रिलेशन भी लगा सकते हैं कि दसवां भाव चौथे का कौन सा भाव है या तीसरे कौन सा भाव है, तो उस भाव से संबंधित रिजल्ट भी जो है वो रिजल्ट भी आपको अच्छे मिलेंगे। क्योंकि हमें वो लगाना बहुत जरूरी है कि कौन सा भाव किस भाव से कौन सा भाव है। वो जब आप लगाएंगे तब आपको मालूम चलेगा कि कितने रिजल्ट मिलते हैं हर भाव से। ये तो मैंने आपको मोटा मोटा बताया। ग्यारहवां गोचर, ग्यारहवां गोचर बहुत अच्छा होता है, धन वृद्धि होती है, धन का लाभ होता है, आपकी इच्छाएं पूरी होती हैं, आपके रिलेशंस बढ़ते हैं, आपकी नेटवर्किंग बढ़ती है। बिजनेस आप कोई कर रहे हैं तो आपको उसको में शर्तिया लाभ मिलेगा आपको उसके अंदर। बहुत अच्छा होता है ग्यारहवां गोचर आपका, हर तरीके से आपको विजय प्राप्त होती है। और यही बारहवां गोचर अगर बुध का हो, जन्मकालीन राशि से बारहवां गोचर बुध का हो, तो बारहवें भाव के रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते। बारहवां गोचर तो वैसे नॉर्मली किसी भी ग्रह का अच्छा नहीं होता, पराजय होती है, दीनता आती है। दीनता यानी मीन्स कि धन की हानि बहुत होती है, अननेसेसरी खर्चे आपके होते हैं, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर आपका होता है। बारहवें भाव के संबंधी जो भी चीजें हैं वो आपकी बढ़ जाती हैं, उनके अंदर नुकसान होना शुरू होता है, उसकी हानि होती है। ये सब प्रॉब्लम्स आपके साथ होनी शुरू हो जाती है। तो ये था बुध का गोचर। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं astrology की, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।